Hello friends, welcome to health tips by Dr Maneesh. आज हम बात करेंगे कि टीबी की मेडिसिन की वजह से हमारे शरीर में क्या-क्या माइनर साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और हम इससे अपना कैसे बचाव करें। जैसे कि आप जानते हैं कि जब हम टीबी की मेडिसिन लेते हैं, ये मेनली चार तरह की दवाइयाँ होती हैं। इन दवाइयों के नाम हैं आइसोनाइजिड, रिफाम्पिसिन, पायराजिनामाइड और इथामब्यूटोल। तो जो टीबी की मेडिसिन की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है, एक तो ये मेडिसिन काफ़ी लंबे समय तक लेनी पड़ती हैं, कम से कम हमें इसे छः महीने तक लेना होता है और हमें एक या दो नहीं बल्कि कई गोलियां सुबह खाली पेट खानी पड़ती हैं और इन दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, तो जिसकी वजह से ज़्यादातर लोग बीच में ही इन दवाइयों को छोड़ देते हैं। जब ये लोग दवाइयाँ छोड़ देते हैं तो या तो उनका टीबी ठीक नहीं होता या कुछ समय के बाद उनको दोबारा से टीबी की शिकायत हो जाती है। इन लोगों में जब दूसरी बार टीबी का ट्रीटमेंट किया जाता है तो ये पहले के मुकाबले में बहुत लंबा हो जाता है ट्रीटमेंट और इसमें भी दवाइयाँ बहुत स्ट्रॉन्ग देनी पड़ती हैं, जिसमें कि पेशेंट्स को कई महीने तक इंजेक्शन्स भी लगाने पड़ते हैं और इन लोगों का टीबी भी जल्दी ठीक नहीं होता और ये अपने आसपास के लोगों में भी टीबी की बीमारी फैला देते हैं। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इन टीबी की दवाइयों के क्या-क्या माइनर साइड इफेक्ट्स होते हैं। माइनर साइड इफेक्ट्स हम टीबी की दवाइयों के उन साइड इफेक्ट्स को कहते हैं जिसमें कि हमें टीबी की दवाई बंद नहीं करनी पड़ती। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हमें किसी भी तरह के साइड इफेक्ट से अपना बचाव करना है तो हमें टीबी की दवाई के दौरान अल्कोहल या स्मोकिंग बिल्कुल नहीं करनी है। जो दूसरी सबसे बड़ी बात है कि इस दवाई के दौरान हमें अच्छा हेल्दी खाना खाना चाहिए। अगर हम इन दो चीज़ों का ध्यान देते हैं तो साइड इफेक्ट्स होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। लेकिन फिर भी कुछ माइनर साइड इफेक्ट्स बहुत ही कॉमनली देखे जाते हैं। इनमें जो सबसे पहला और सबसे ज़्यादा कॉमन साइड इफेक्ट है वो ये है कि हमारी शरीर की जो भी सिक्रीशंस हैं, जैसे कि हमारा पेशाब, हमारा थूक, हमारा पसीना, हमारे आंसू, इनका रंग लाल या संतरी रंग का हो जाता है। ये जो कलर है ये रिफैम्पिसिन नाम की मेडिसिन की वजह से होता है। ऐसा देखा गया है जो लोग कॉन्टैक्ट लेंसेज लगाते हैं उनके लेंसेज का कलर भी लाल रंग का हो सकता है। अगर आप कॉन्टैक्ट लेंस लगाते हैं तो टीबी की दवाई के दौरान आप कॉन्टैक्ट लेंस का यूज ना करें, अदरवाइज आपके कॉन्टैक्ट लेंस खराब हो सकते हैं। तो जो दूसरा कॉमन साइड इफेक्ट है वो ये है कि जब हम धूप में जाते हैं तो हमारी चमड़ी में खारिश हो सकती है या उसमें लाल रंग के चकत्ते पड़ सकते हैं।
ये टीबी की मेडिसिन जिसे कि हम पायराजिनामाइड बोलते हैं, उसकी वजह से देखा जाता है। ये पायराजिनामाइड हमारी स्किन को सेंसिटिव कर देता है। तो जब भी आप टीबी की मेडिसिन लें, आप अपने आप को धूप से बचाएँ। जब भी आप धूप में जाएँ, आप सनस्क्रीन का यूज़ करें, आप फुल स्लीव की शर्ट डालें, आप धूप में छाते का इस्तेमाल करें और कोशिश करें कि आप डायरेक्ट धूप में काम ना करें, नहीं तो आपकी स्किन में खारिश हो सकती है, इसमें जलन हो सकती है। कई यंग लड़कियों में या लड़कों में टीबी की दवाई की वजह से, जिसे कि हम आइसोनाइजिड बोलते हैं, उनमें एक्नी की प्रॉब्लम हो सकती है या उनके एक्नी बढ़ सकते हैं। तो इस साइड इफेक्ट के लिए टीबी की दवाई बंद करने की जरूरत नहीं है। आप बाजार से मुंह पे एक्नी के लिए या मुहांसों के लिए जो क्रीमें मिलती हैं, आप उसका उपयोग कर सकते हैं। कुछ लोगों में टीबी की दवाई के दौरान बाल झड़ने की दिक्कत भी हो सकती है। तो जैसे ही आपकी टीबी की दवाई खत्म हो जाती है, ये प्रॉब्लम अपने आप ठीक हो सकती है। लेकिन आप एक चीज़ का ध्यान रखें कि आप अच्छी न्यूट्रिशियस डाइट लें, हाई प्रोटीन डाइट लें। ऐसे लोगों में बाल झड़ने की प्रॉब्लम दूसरों के मुकाबले में कम होती है। ऐसा भी देखा गया है, जो लोग टीबी की मेडिसिन लेते हैं, उनमें दवाई लेने के दो या तीन घंटे के बाद उनके चेहरे पे या उनके सिर पे खारिश हो सकती है, उनका चेहरा लाल भी हो सकता है। तो जब भी कभी आपको इस तरह के लक्षण मिलते हैं, आप सिट्रीजिन या फेक्सोफिनाडीन नाम की मेडिसिन बीच-बीच में ले सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि ज़्यादातर ये मेडिसिन खाना खाने से पहले लेनी पड़ती हैं। कई पेशेंट्स को इन दवाइयों को खाली पेट लेने की वजह से उनमें गैस्ट्रिक या एसिडिटी प्रॉब्लम हो जाती है। तो अगर आप इन दवाइयों को खाली पेट टॉलरेट नहीं कर रहे हैं तो आप इसे खाना खाने के दो घंटे के बाद भी ले सकते हैं। इस सब के अलावा आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप चाय, coffee, white bread, white pasta, चीनी, इन चीज़ों का सेवन कम से कम करें, क्योंकि इन सब फूड आइटम की वजह से टीबी वाले पेशेंट्स में ब्लॉटिंग हो सकती है, उनका पेट खराब हो सकता है और वो ज़्यादा थकान महसूस कर सकते हैं। कई पेशेंट्स में जब वो टीबी की दवाई शुरू करते हैं, उन्हें थकान हो सकती है, उन्हें चक्कर आ सकते हैं, वो सुस्ती महसूस कर सकते हैं, उनकी कंसंट्रेशन कम हो सकती है, वो इरिटेशन फील कर सकते हैं या उन्हें मूड स्विंग्स की प्रॉब्लम देखी जाती है। ये सिम्टम्स दवाई शुरू करने के पहले महीने में ज़्यादातर देखे जाते हैं, लेकिन जैसे जैसे आप इन मेडिसिन्स को लेते रहते हैं, ये सिम्टम्स अपने आप ही कम होना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा इन दवाइयों की वजह से आपकी मेमोरी भी कम हो सकती है।
तो आप इन सिम्टम्स की चिंता ना करें, हमेशा एक पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, अपनी डाइट पे ध्यान दें, ये सिम्टम्स अपने आप ही चले जाएंगे। इन सिम्टम्स के लिए दवाई बंद करने की जरूरत नहीं है। कई बार पेशेंट्स को नींद में दिक्कत आना शुरू हो जाती है, तो आप इसके लिए अपनी एक्टिविटी को इम्प्रूव करें, आप सैर करें, योगा करें, आप चाय कॉफ़ी का सेवन कम करें। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आपकी नींद कम आ रही है तो आप अपने डॉक्टर से मिलके मेलाटोनिन नाम की मेडिसिन ले सकते हैं। कई पेशेंट्स का दवाइयों की वजह से मुंह सूखने लग पड़ता है, तो आप कोशिश करें कि आप अपनी हाइड्रेशन को अच्छे से रखें। कम से कम दो या ढाई लीटर पानी रोज पिएं। आप अपनी ओरल हाइजीन का ध्यान जरूर रखें, सुबह शाम ब्रश करें। इसके अलावा अगर फिर भी अगर आपका मुंह सूखता है तो आप अपने मुंह में या जीभ पे ऑलिव ऑयल या देसी घी भी लगा सकते हैं। कई पेशेंट्स का मुंह का टेस्ट बदल जाता है, वो कड़वा सा फील कर सकते हैं। तो ऐसे पेशेंट्स च्युइंगम या जो बाजार में लोजेंजेस मिलते हैं उनको बीच बीच में चूस सकते हैं, इससे उनका मुंह का टेस्ट ठीक रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये टीबी की मेडिसिन की वजह से होने वाले कुछ माइनर साइड इफेक्ट्स थे और हम कैसे इससे बचाव करें इसके बारे में हमने डिस्कस किया। लेकिन कभी भी इन छोटे सिम्टम्स के लिए अपनी टीबी की दवाई बंद ना करें। टीबी की जो बीमारी है ये सिर्फ टीबी की दवाई से ही ठीक होगी। अगर आप इसे बीच में छोड़ देते हैं तो कभी भी आपका टीबी ठीक नहीं होगा और ये जानलेवा भी बन सकता है। Thank you very much.